तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एफएल इंडिया स्टॉक के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के अगर रिटर्न की बात करें तो लगभग 10 परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने एक दिन में दिया है, लेकिन वहीं अगर इंट्राडे से देखा जाए तो लगभग इस स्टॉक ने 13 से 14 परसेंट के बीच ऑलमोस्ट इतना रिटर्न इसने इंट्राडे में आज के दिन दिया है। तो बात करें आज के इस वीडियो की, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि इस स्टॉक के Fundamental कैसे हैं, इस कंपनी में हमें क्या ग्रोथ देखने को मिलती है और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि आखिर इस स्टॉक में ये जो प्राइस का एक बुल रन स्टार्ट हुआ है, फाइनली ये हमें कहाँ तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है, इसमें टारगेट हमें क्या देखने को मिलेंगे। बट बिफोर दैट, अगर आप चैनल में पहली बार आए हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, then this is the right time to subscribe the channel with the bell icon. IPO से रिलेटेड, STOCK MARKET से रिलेटेड और म्यूचुअल फंड से रिलेटेड ऐसी बेहतरीन और शानदार वीडियो को सबसे पहले एक्सेस करने के लिए। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को कर लेते हैं शुरू। कंपनी के बारे में जानने से पहले एक बार हम उसके कुछ की पॉइंट्स को देख लेते हैं। कंपनी हमें मोर देन 15 इयर्स का यहाँ पे कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड देखने को मिलता है और एक अच्छी पॉजिटिव सी चीज़ इस कंपनी के बारे में देखने को मिलती है, इसका प्रेजेंस हमें ग्लोबल देखने को मिलता है। और अगर इंडिया की बात करें तो हमारी कंट्री में ये एक लीडिंग कंपनी की तरह अपने सेक्टर में हमें कार्य करती हुई देखने को मिलती हैं। इसके अलावा इनका बिजनेस मॉडल एक हमें परफॉर्मेंस ड्रिवन बिजनेस मॉडल देखने को मिलता है। जिस मार्केट में ये कार्य करती है उस मार्केट के ग्रोथ के बारे में भी हम आगे इस वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल आप जान लीजिए एक बहुत ही अच्छा उस सेक्टर में हमें ग्रोथ जो है आने वाले टाइम में उस इंडस्ट्री में ग्रोथ देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम कुछ यहाँ पे फाइनेंशियल्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इनके पास जो कैश फ्लोज हैं काफ़ी पॉजिटिव कैश फ्लो हमें देखने को मिलते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी हमें इस कंपनी में रोबस्ट देखने को मिलती है। तो ऑल एंड ऑल मेरे हिसाब से एक बहुत ही पॉजिटिव सा सेंटिमेंट इस कंपनी के लिए होता है और यही रीज़न है कि इस स्टॉक को मैंने कई बार अपने चैनल में भी कवर किया है और अपने TELEGRAM चैनल में भी इसको कवर किया था। जब वहाँ पे इनफैक्ट मैंने खुद भी एक एसआईपी की थी तो वहाँ मैंने अपने सब्सक्राइबर्स को ये बताया था कि मैं अब इसमें पोजीशन बनाने जा रहा हूँ। अगर हम यहाँ पे ग्लोबल प्रेजेंस की बात करें तो आप देख सकते हैं कंपनी हमें India, South East Asia, Middle East, Europe, Australia, Japan, Korea, North America में देखने को मिलती है। और रेवेन्यू की बात करें तो लगभग 50% का रेवेन्यू हमें इंडिया से जनरेट होता हुआ देखने को मिलता है और इंटरनेशनल से आप देख सकते हैं मोर देन 50% रेवेन्यू जनरेट होता हुआ देखने को मिलेगा। कंपनी के अगर हम कोर बिजनेस की बात करें तो वन वर्ड में अगर कुछ कहा जाए तो ये हमें कंपनी का बिजनेस देखने को मिलता है end to end mobile advertising platform. और अगर डाटा की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इस बिजनेस के माध्यम से कंपनी ने लगभग 2.2 बिलियन जो है यहाँ पे डिवाइसेस को कनेक्ट किया है, इतने यूजर्स को इन्होंने कनेक्ट किया है। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि इनके पास ऐसे प्रोडक्ट्स भी हैं जो कि फ्रॉड डिटेक्शन का भी कार्य करते हैं, यानी कि ऐसा कुछ इनके मोबाइल एडवर्टाइजमेंट में आपको कोई फ्रॉड जो है तो वो देखने को नहीं मिलेगा। एक अनदर पॉजिटिव पॉइंट आप देख सकते हैं, आर एन डी ड्रिवन इनका जो है तो पेटेंट का एक PORTFOLIO भी देखने को मिलता है, जहां पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यूएस और इंडिया में लगभग 9 पेटेंट्स इन्होंने फाइल किए हुए हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिजिटल एड फ्रॉड डिटेक्शन का कार्य करते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे सिंगापुर में भी इन्होंने 5 पेटेंट को फाइल कर रखा है। तो इस तरीके से इनके एक अच्छा जो पेटेंट का इनके पास PORTFOLIO है वो भी आपको देखने को मिलेगा। And, uh, last but not the least, यहाँ पे अगर हम बात करें रेवेन्यू की, एबिटा की और पैट की, यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो देखेंगे आप बहुत ही शानदार नंबर और बहुत ही शानदार मार्जिन है। और ऐसी कंपनी, देखिए इनके Q2 के नंबर जब आए थे ना, बहुत ही शानदार नंबर आए थे और स्टॉक उस तरीके से रैली नहीं किया था जिस तरीके से इसके Q2 के नंबर आए थे। और यही रीज़न था कि जब इनके नंबर आए थे तब मैंने वहाँ बोला था आप इसमें पोजीशन बना लीजिए, क्योंकि स्टॉक रन नहीं किया है। डेफिनेटली Q3 से पहले या फिर Q3 के नंबर अगर आते हैं शानदार तो वहाँ पे इस स्टॉक में एक अच्छा रन आपको देखने को मिलेगा। एक बार अगर इनके हम बिजनेस का ओवरव्यू दें तो आप देखेंगे कि एडवर्टाइजमेंट हमें दो सेगमेंट में देखने को मिलता है, ब्रांड रिटेल और ई कॉमर्स मार्केट। और अगर हम ई कॉमर्स मार्केट की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इस सेक्टर में जो ग्रोथ है वो लगभग 24% CAGR के हिसाब से हमें आने वाले समय में जो है ग्रोथ वो देखने को मिल सकती है। चलिए अब हम यहाँ पे एफएल का जो है तो बिजनेस क्या होता है, कैसे बिजनेस करता है, उस बिजनेस मॉडल को एक बार समझ लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग 84% का जो रेवेन्यू है यहाँ पे CPCU मॉडल से हमें जनरेट होता हुआ देखने को मिलता है और 15% का रेवेन्यू जो है नॉन CPCU बिजनेस मॉडल से जनरेट होता हुआ देखने को मिलता है। CPCU की बात करें, इसका फुल फॉर्म जो है वो है कॉस्ट पर कन्वर्टेड यूज़र। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये जो बिजनेस कैसे करते हैं, इनका बिजनेस होता है, अगर हम पहले फेज की बात करें तो न्यू यूज़र कन्वर्जन। इसमें क्या होता है कि जैसे आपने कभी अपने मोबाइल में देखा होगा, एड्स देखे होंगे, अमेज़ॉन के देखे होंगे, फ्लिपकार्ट के देखे होंगे, मिंत्रा के देखे होंगे, कभी गूगल में देखा होगा, गूगल में कुछ सर्च किया है तो वहाँ पे उनके जो है वो एड्स आते हैं। कुछ इस तरीके से एड्स आएंगे। अगर आपने उस ऐप पर क्लिक किया और आप इसके जो है तो यूज़र नहीं है, आपने पहली बार इस ऐप को डाउनलोड किया, इसको इंस्टॉल किया और इसमें पहला जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ से इनको जो है तो रेवेन्यू जनरेट होता है। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे, अ, जो है तो existing user repeat conversion model हमें देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है कि सपोज़ कीजिए आपने कोई ऐप को पहले यूज़ किया था और काफ़ी टाइम हो गया, जैसे आपने स्विगी से बहुत पहले कभी ऑर्डर किया था या फिर अमेज़ॉन से बहुत पहले आपने कुछ ऑर्डर किया था, आपने कुछ चीज़ें जो सर्च की, वापस से आपको वो सजेशन दिखाएगा कि आपको स्विगी में ये मिल रहा है या अमेज़ॉन से ये मिल रहा है। और काफ़ी टाइम के बाद जब आप उस लिंक पर क्लिक करके और वापस जो ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस ट्रांजैक्शन से भी यहाँ पे एफएल जो है तो एक तरीके से उनको एक कमीशन, उनको जो है तो एक रेवेन्यू जनरेट होता है। तो इस तरीके का ये दूसरे टाइप का एक बिजनेस मॉडल हमें एफएल में देखने को मिलता है।
तो कहने का मतलब कि एक फेज़ ये था जहाँ पे उन्होंने नया यूज़र जो है तो ऐड कराया कंपनी के लिए या अमेजॉन के लिए, जो भी कंपनी है, ई कॉमर्स है या रिटेल है, जो भी है। और दूसरा ऑलरेडी वो कस्टमर पहले थे बट चूंकि यूज़ नहीं कर रहे थे, बट आपका ऐड देखने के बाद उन्होंने वापस से उस प्लेटफॉर्म पर गए, वहाँ ट्रांजैक्शन किया, तो उससे वहाँ पे रेवेन्यू जनरेट होता है। एक हो गया आपका यहाँ पे ऑफलाइन कन्वर्जन। यहाँ पे चाहे एग्जिस्टिंग यूज़र हो या न्यू यूज़र हो, इसमें कुछ नहीं होता, आप बुकिंग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं बात करूँ, जैसे मेक माई ट्रिप में आपने बुकिंग की, यात्रा डॉट कॉम से बुकिंग की, तो वहाँ पे जो भी आप बुकिंग करते हैं फाइनली उसकी जो सर्विस है आप ऑफलाइन यानी कि खुद वॉक इन करके वहाँ पे सर्विस को एंजॉय करते हैं या उनसे सर्विस जो है तो लेते हैं। तो उस त-, उस वो जो तीसरे टाइप का यहाँ पे जो सर्विस देने की फैसिलिटी है, यहाँ से भी एफएल जो है तो अपना रेवेन्यू जनरेट करता है। तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि जितना ज़्यादा इंटरनेट का यहाँ पे पेनिट्रेशन होगा, जितना ज़्यादा मोबाइल्स का पेनिट्रेशन होगा, उसमें ऐड का पेनिट्रेशन होगा, तो उतने ही शानदार एफएल के जो है तो बिजनेस ग्रो करेंगे। और मेरे हिसाब से मुझे आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं कि आने वाले टाइम में मोबाइल का और इंटरनेट का पेनिट्रेशन कितना ज़्यादा है, तो डेफिनेटली ज़्यादा से ज़्यादा पेनिट्रेशन एफएल के बिजनेस ग्रोथ को यहाँ पे प्रमोट करता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं इनके कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो पेटेंट्स इन्होंने फाइल किए हैं। जैसे आप देख सकते हैं यूज़र्स को आइडेंटिफाई करने के लिए इनके प्रोडक्ट्स हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, न्यू यूज़र को एक्वायर करने के लिए ये इस तरीके के इनके कुछ प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं। ये सारे जो हैं तो आपको टेक्नोलॉजी ड्रिवन, यहाँ पे आर एन डी ड्रिवन इनके सारे प्रोडक्ट मिलेंगे और उसका ही एक बहुत ही अच्छा सा आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम एफएल ने बना के रखा है, चाहे न्यू यूज़र को आइडेंटिफाई करने का हो, चाहे वहाँ पे, अ, आप देख सकते हैं कि यूज़र्स को जो है वापस से री इंगेज करने का हो, तो और तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि इस तरीके का एक शानदार इकोसिस्टम जो है अपने प्रोडक्ट PORTFOLIO के माध्यम से एफएल ने यहाँ पे बना के रखा है। और पूरा का पूरा जो रेवेन्यू है लगभग 84% का रेवेन्यू यहीं से जनरेट होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। ग्लोबली यहाँ पे अगर आप देखेंगे digital ad spend, mobile ad spend में सीएजीआर जो है तो लगभग नाइन टू इलेवन देखने को मिलता है। लेकिन इंडिया में आप देखेंगे चूंकि इंडिया हमारी डेवलपिंग फेज से अभी गुजर रहा है, तो यहाँ पे आपको इस इंडस्ट्री में एक अच्छे जो है तो एक्सपेंडिचर की आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक अच्छी संभावना हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। और पूरा का पूरा फ़ायदा जो है कौन उठाता हुआ देखने को मिलेगा, जो इस इंडिया में लीडिंग पोजीशन में है और इस मार्केट में एक बहुत ही ज़्यादा हमें सब्सटेंशियल बैरियर देखने को मिलता है एंट्री का, यानी कि कायदे से आप बोल सकते हैं यहाँ पे कि हमें एफएल की यहाँ पे जो है तो मोनोपोली भी देखने को मिलती है। तो बिजनेस में इनके मोट है और यहाँ पे मोनोपोली हमें दिखाई देती है और यही रीज़न है कि एक परफेक्ट चॉइस जो है तो ये बन जाता है इन्वेस्टर के लिए। चलिए अब एक बार हम फाइनेंशियल्स देख लेते हैं। आप देख सकते हैं रेवेन्यू है, यहाँ पे इबिटा है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ये जो पहाड़ी है ना, आप देख सकते हैं एक अच्छा यहाँ पे ग्रोथ का जो है तो आपको ट्रेंड देखने को मिलेगा ईयर ऑन ईयर, चाहे इबिटा में देख लें चाहे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देख लें, बहुत ही शानदार ग्रोथ है।
इनफैक्ट अगर हम सीएजीआर के माध्यम से बात करें तो ऑलरेडी इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं। रेवेन्यू में 45 परसेंट का सीएजीआर ग्रोथ देखने को मिलता है, एबिटा में 41 और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में आप देखेंगे लगभग 54 परसेंट सी के माध्यम से यहाँ पे कंपनी जो है तो ग्रो करती हुई हमें देखने को मिल रही है। कंपनी ने कंपनी ने यहाँ पे ऑन पेपर जो है तो प्रॉफिट दिखा दिया, लेकिन आप कैश फ्लो देखिए इस कंपनी का तो वहाँ पे हमें 35 परसेंट सी से कंपनी कैश फ्लो जो है तो जनरेट करती हुई देखने को मिलती है। ऑपरेटिंग कैश फ्लो की यहाँ पे बात हो रही है और in fact operating cash flow और पैट का रेशियो देखेंगे तो ये आपको 100 परसेंट देखने को मिलता है, यानी जो इन्होंने दिखाया हुआ है ऑन पेपर सारा का सारा जो है तो वो कैश में भी कन्वर्ट होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। फाइनेंशियल्स की बात करें, आर ओ ई, आर ओ सी बहुत ही शानदार हैं, मोर देन यहाँ पे 15 जो है नंबर काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। रिटर्न ऑन एसेट आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे अगर आप इक्विटी और यहाँ पे डेट की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको कंपनी जो है तो डेट फ्री देखने को मिलेगी। थोड़ा बहुत यहाँ पे डेट है, बट आगे चल के आपको मैं दिखाऊंगा रिजर्व काफ़ी ज़्यादा है कंपनी के पास, तो डेट उतने ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे चूँकि नंबर्स काफ़ी छोटे हैं। कंपनी के अगर हम एडवर्टाइजिंग के वर्टिकल्स को देखें तो आप देख सकते हैं ई कॉमर्स हो, चाहे एजुकेशनल हो, चाहे एंटरटेनमेंट हो, फिनटेक हो, या फिर चाहे एफएमसीजी हो, हेल्थ केयर हो, गवर्नमेंट हो, ग्रोसरी हो, गेमिंग हो, हर सेक्टर में जो है तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट की ज़रूरत होती है और वहाँ पे जो है तो आपको एफएल के ही पास जाना पड़ेगा, यानी कि इनका पेनेट्रेशन जो है हर सेगमेंट में, हर वर्टिकल में आपको देखने को मिलता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर के पास एक अच्छी होल्डिंग हमें देखने को मिलती है। वहीं अगर हम डी I Is की बात करें तो लगभग सात परसेंट की होल्डिंग हमें देखने को मिलती है और एफ I Is जो हैं लगभग साढ़े चौबीस परसेंट की होल्डिंग के साथ देखने को मिलते हैं और पब्लिक के पास यानी हम और आपके पास बहुत ज़्यादा माल यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। एक बार रेवेन्यू और प्रॉफिट का ट्रेंड फिर से शेयर कर देना चाहूँगा। आप देखेंगे प्रॉफिट रेवेन्यू सब अप ट्रेंड में है, सारी वैल्यूज़ यहाँ पे आपको करोड़ में दिखेंगी। ईपीएस की अगर बात करें तो 2018 में आप देख सकते हैं ईपीएस 2 के आसपास थे। आज की डेट में आप देख सकते हैं कंपनी का ईपीएस जो है 13 के आसपास हमें देखने को मिलता है। ईयर ऑन ईयर इसमें एक अच्छी ग्रोथ है, यानी कि with in three to four year अगर हम बात करें, चार सालों में इस कंपनी ने जो है तो सिक्स टाइम्स की जो है तो ग्रोथ दिखाई है, जो कि बहुत बड़ी ग्रोथ है ये। और जिस तरीके से ये ग्रो कर रहे हैं आने वाले टाइम में कंपनी जो है तो एक अच्छा प्रॉफिट तो जनरेट करेगी ही, अपने इन्वेस्टर को एक अच्छा रिटर्न भी दे सकती है। बात करें रिजर्व्स और बोरोइंग की, लगभग हमें यहाँ पे 1000 करोड़ रुपए का रिजर्व दिखता है और बोरोइंग जो है काफ़ी कम है, 164 करोड़ रुपए इसकी हमें देखने को मिलती है। चलिए एक बार इसको भी देख लेते हैं। आप देखिए कंपनी का जो पी था, ये पी का ट्रेंड है काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता था, यानी कि कंपनी का जो भाव था ना, मार्केट जो है यहाँ पे भाव जो है फ्यूचर के हिसाब से लगा के इसका हाई पी दिया था। अभी आज के टाइम में आप देखिए ये जो है ईपीएस के बार हमें देखने को मिलते हैं और यूजुअली एक फेयर प्राइस जो होता है, जब आपका पी और ईपीएस जो है यहाँ पे क्लैश करता है तो वही हमें एक फेयर प्राइस देखने को मिलता है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो आपका लगभग जो है 170 का आपको यहाँ पे पी देखने को मिलेगा। और ईपीएस की बात करें तो फिलहाल जो है तो 13 का ईपीएस चल रहा है, यानी कि अगर 13.24 इंटू वन आप करते हैं तो आपको लगभग बाईस सौ रुपये के आसपास यहाँ पे इनकी प्राइस देखने को मिलेगी। और वहाँ से अगर आप देखेंगे तो एफएल अभी फ़िलहाल के टाइम में काफ़ी सस्ता अंडर वैल्यूड स्टॉक चल रहा है। और यही रीज़न है कि हज़ार पचास के आसपास, ग्यारह सौ पचास के आसपास बार बार मैंने इस चीज़ को रिकमेंड किया है कि आप यहाँ पे एफएल में पोजीशन बनाइए। और इनफैक्ट TELEGRAM में भी जब मैंने वहाँ पे पोजीशन बनाई थी लगभग ग्यारह चालीस के आसपास, तो मैंने बोला था कि आप यहाँ पे इसमें एक, एकदम पोजीशन बना सकते हैं। आज के अगर यहाँ पे हम ट्रेंड की बात करें तो देख सकते हैं विद वॉल्यूम यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। दो वॉल्यूम शानदार आए हैं और यहाँ पे दो कैंडल जो है ज़बरदस्त बनी है एफएल में और बहुत ही शानदार यहाँ पे तेज़ी हमें देखने को मिली है। स्टॉक जो है ऑलमोस्ट वन ईयर से आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कंसोलिडेशन के ही फेज में हमें ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है और यहाँ पे इसको जो है इसने ब्रेकआउट कर दिया है। तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में आपको एक अच्छी तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। इनफैक्ट क्यू थ्री के नंबर अगर शानदार आए तो यहाँ पे एक और अच्छी तेज़ी आपको और ज़्यादा भी देखने को मिल सकती है। फर्दर अगर हम सपोर्ट की कभी बात करें तो इसमें जो है तो आपको जो है तो 1250 पर एक सपोर्ट देखने को मिलेगा फर्दर। और आज भी स्टॉक लगभग 1300 के आसपास सपोर्ट लिया है, तो एक छोटा सा सपोर्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद 1200 पर एक और सपोर्ट देखने को मिलेगा, 1150 पर एक और सपोर्ट देखने को मिलेंगे। तो अगर आपके पास ये स्टॉक है डेफिनेटली आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। नेवर सेल की कैटेगरी का स्टॉक है और अगर आप यहाँ पे हायर लेवल्स पे पोजीशन बनाए हुए हैं तो भी अगर इन लेवल्स पे अगर मिलता है तो छोटी-छोटी क्वांटिटी में इनमें जो है तो आप एवरेजिंग कर सकते हैं। यूजुअली मैं एवरेजिंग की स्ट्रेटजी ज़्यादा बेटर तब मानता हूँ जब आप इसमें अगर आप लिए हैं तो one is to two is to, यहाँ पे थ्री इस टू फोर का अगर हम माने तो ग्यारह सौ का एक और सपोर्ट ले लीजिए। तो इन लेवल्स पर आप जो है तो एवरेजिंग कर सकते हैं। ऐसे उम्मीद कम है कि यहाँ आए, अगर मार्केट का मूड थोड़ा गड़बड़ नहीं होगा, सेंटिमेंट नेगेटिव नहीं होगा तो शायद ये लेवल्स ना देखने को मिले। बट एवरेजिंग आप इस तरीके से कर सकते हैं ताकि लोअर के साइड में अगर स्टॉक कभी जाता है तो लोअर जोन में आपका जो है तो वेटेज इस स्टॉक में ज़्यादा रहेगा। दस स्टॉक की कैपेसिटी है तो डेफिनेटली एक स्टॉक आप यहाँ ले सकते हैं, दो स्टॉक इन लेवल्स पे, तीन स्टॉक इन लेवल्स पे और चार स्टॉक इन लेवल्स पे। या फिर अगर इन लेवल्स पे कभी गिरावट होती है तो आप इन इन लेवल्स पर एसआईपी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट होता रहूं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.